नमस्कार, मैं हूं मयूरिका और आप मेरे साथ देख रहे हैं VNMTV. भाई, वडोदरा के कोई भी आर्टिस्ट हो, कोई भी कलाकार हो जो राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर वडोदरा का नाम रोशन करे, गुजरात का नाम रोशन करे और खासकर साहित्य का नाम रोशन करे, उनको तो आपसे मिलवाना बनता ही है। हमेशा ही वीएनएम एक जरिया बना है कोई भी आर्टिस्ट, कोई भी कलाकार, कोई भी खिलाड़ियों और आपके बीच का। और आज फिर एक बार VNMTV एक माध्यम बनने जा रहा है। वडोदरा की एक जानी मानी कवित्री, वैसे अन्य राज्य से हैं लेकिन वडोदरा को कर्मभूमि बनाकर उन्होंने बहुत सालों तक काम किया है और हाल ही में उन्हें स्वर साधना मंच के वार्षिकोत्सव दो हज़ार चौबीस में स्वर साधना साहित्य सम्मान दो हज़ार चौबीस से पुरस्कृत किया गया है। मैं बात कर रही हूँ वडोदरा की कवित्री डॉक्टर राखी सिंह कटियार की, जिन्हें ये सम्मान मिला है। डॉक्टर राखी सिंह कटियार जी से हम बात करेंगे और साहित्य को थोड़ा सा और आगे ले जाने की कोशिश करेंगे। मैम, बहुत बहुत स्वागत है आपका VNMTV पर।
नमस्कार मयूरिका जी और VNMTV के तमाम दर्शकों को मेरा प्यार भरा नमस्कार।
जी मैम, आपकी आवाज, वैसे VNMTV और डॉक्टर राखी सिंह कटियार वीएनएम के दर्शक तो भली भांति आपको जानते ही हैं, पर फिर भी थोड़ी सी जानकारी मैं आपको डॉक्टर राखी सिंह कटियार के बारे में दे दूं कि मुख्य रूप से कविताएं लिखती हैं, ना सिर्फ कविताएं, लघु कथाएं भी लिखती हैं और पिछले पच्चीस सालों से अलग अलग पत्रिकाओं में उनकी कविताएं, उनकी लघु कथाएं प्रकाशित होती रही है। कई सम्मान भी उनके नाम जुड़े हैं, जिसमें डॉक्टर आम्बेडकर फेलोशिप सम्मान, सरदार वल्लभ भाई पटेल सम्मान, अस्मिता साहित्यिक सम्मान, ज्योतिबा फुले पुरस्कार। वैसे सूची जो है, फहरिस्त है, वो काफी लंबी है, लेकिन बहुत सारे सम्मान उनके नाम है। और एक सबसे बड़ी बात उनकी जो मैं बता दूं, बेहद उम्दा मंच संचालिका है और कई राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय मंच संचालित करते हुए उन्होंने वाहवाही बटोरी है। मैम, आ, मुझे लगता है कि आज मैं कम बोलूं और आप ज्यादा बोले तो ज्यादा बेहतर होगा। आ, स्वर साधना साहित्य सम्मान, पहले उसके बारे में बात कर लेते हैं, फिर थोड़ी सी और बा, बात को आगे बढ़ाते हैं। आ, ये जो सम्मान आपको मिला है, कितना महत्वपूर्ण और कितना इसे प्रिविलेज मानती हैं आप?
जी। अ, दरअसल ये जो सम्मान मिला है, यूँ तो बहुत सारे सम्मान आजकल दिए जा रहे हैं और अच्छी भी बात है, पर विशेष रूप से स्वर साधना मंच की का ये प्रयास रहता है कि वो बड़ी ईमानदारी के साथ ये काम करते हैं और कानो-कान किसी को खबर भी नहीं होती। उन्होंने कुछ दो ढाई महीने पहले ये प्रक्रिया आरंभ की थी और Facebook से और तमाम जगहों से अपनी जानकारी जुटा के हमको अ, दस दिन पहले सूचित किया कि आपको चयनित किया गया है और देश भर से बारह कवि कवयित्रियों को उन्होंने अ, चयन किया और ये सौभाग्य की बात है कि मेरा भी उसमें नाम आ गया। और स्वर साधना मंच बहुत पुराना मंच है और बहुत अ, अधिक कार्य कर रहा है साहित्य के लिए, तो मैं उनका आभार प्रकट कर रही हूँ VNMTV के इस मंच से।
जी मैम, स्वर साधना सम्मान जो है वो किन महानुभावों को प्रदान किया जाता है, किस तरह के साहित्य को इसमें एलिजिबल क्राइटेरिया के रूप में लेते हैं?
जी, ये जो सम्मान है उसमें विशेष रूप से जो रचनाकार हैं, जो साहित्य की किसी भी विधा में लिखते हैं, चाहे वो गद्य हो या पद्य हो, चाहे वो कविता हो, कहानी हो, नाटक हो, पर साहित्य के क्षेत्र में जिनका अभूतपूर्व योगदान रहा है, उनको विशेष रूप से ये लोग चयनित करते हैं।
जी, और आपके साथ बहुत सारे और लोगों को भी सम्मानित किया गया है, आ, उनके बारे में क्या कहना चाहेंगे? एक आ, जब सम्मान मिलने की खुशी तब बहुत ज्यादा हो जाती है जब आपके साथ टक्कर के लोग हों।
जी, बिल्कुल सही बात है और बहुत अच्छा लगा जब मैं वहाँ पर पहुँची तो मुझे अ, देश भर के जो हैं वो अ, अलग-अलग क्षेत्रों के लोग, जैसे कुछ लोग नाटक बहुत अच्छा लगते हैं, कुछ लोग मंच संचालन बहुत अच्छा करते हैं, तो ऐसे अनेक लोगों से मिली और वो बारह लोग जो मुझे मिले तो ऐसा लगा कि मेरा जो अपना साहित्य का परिवार है उसमें और बढ़ोतरी हो गई और सभी को संस्था ने बड़ी ही अ, ईमानदारी के साथ चुना, तो इसलिए उन्हों उनका भी ये कहना था कि उनको पहले से पता ही नहीं था और इस तरह से चयन प्रक्रिया जो है इसकी अ, वो बहुत नामी है, लोग जानते हैं कि इस मंच से जो है किसी भी तरह का पक्षपात नहीं चलता है।
जी, बहुत बड़ी बात है क्योंकि आजकल बड़े से बड़े पुरस्कार जो है वो कहीं न कहीं अ, खरीदे भी जाते हैं, कहीं न कहीं अपने नाम करवाए जाते हैं और ऐसे एरा में अपने आप से साहित्य में सम्मान मिलना एक बहुत बड़ी बात है। मैम, जब साहित्य की बात हो रही है तो साहित्य के क्षेत्र में वैसे तो काफ़ी कुछ हो रहा है, लेकिन युवा पीढ़ी कहीं न कहीं थोड़ी-सी इससे अ, विमुख हो ही रही है। क्या इसके बारे में आप कुछ कहना चाहेंगी?
अ, जैसे हर अ, आप देखते हैं ना जीवन के हर क्षेत्र में कुछ नई-नई चीज़ें जुड़ती जाती हैं और नई चीज़ों का जुड़ना ज़रूरी है, लेकिन जहाँ तक भाषा और साहित्य की बात है, मुझे लगता है कि कुछ चीज़ें अ, हमें जो है वो प्राचीन हमारी धरोहर है उसे आगे बढ़ाना बहुत ज़रूरी है। तो हम लोग ये चाहते हैं कि जो युवा पीढ़ी है, जैसे हम अपने यहाँ पर जो हमारी संस्था है पश्चिमांचल हिंदी प्रचार समिति, उसके माध्यम से हम लोग कॉलेज में जाते हैं और छात्रों से संपर्क करते हैं, उन्हें इस तरह की गतिविधियों में जो है संलग्न कराते हैं कि वो भी लिखें और पढ़ें। और विशेष रूप से जो नवोदित रचनाकार हैं उनका लिखा हुआ हम अपनी पत्रिका में छापते हैं और उन्हें प्रोत्साहित करते हैं। तो मुझे लगता है कि हर साहित्य प्रेमी को न सिर्फ अ, मेरा लिखा हुआ प्रकाशित हो या प्रसारित प्रचारित हो, मुझे लगता है कि हमसे जो छोटे हैं, हमसे जो नए लोग हमारे इस क्षेत्र में आ रहे हैं, उन्हें हमें बढ़ाने की बहुत ज़रूरत है, क्योंकि तभी हम साहित्य को अपनी आगे वाली पीढ़ी तक सुरक्षित पहुँचा सकेंगे।
बिल्कुल सही बात है। बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम नई पीढ़ी को ये विरासत देकर जाएँ, क्योंकि नई पीढ़ी के हाथ में हमने मोबाइल और कंप्यूटर तो पकड़ा दिए हैं, लेकिन किताबों को कहीं न कहीं हमने उनसे दूर कर दिया है। हो सकता है कि साहित्य आने वाले दिनों में एक इतिहास बन जाए अगर इसी तरीके का अ, जारी रहा, लेकिन मुझे पता है बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो इसके लिए काम कर रहे हैं और डॉक्टर राखी सिंह कटियार भी उन्हीं में से एक है। मैम, अ, आप वीएनएम से और हमसे वैसे भी काफ़ी जुड़ी हुई हो, तो एक सवाल पूछना मेरे मन में आ रहा है कि आप कविताएं भी लिखती हैं, आप पद्य भी लिखती हैं, गद्य भी लिखती हैं और आप मंच संचालन भी करती हैं, तो आपका पसंदीदा सबसे ज्यादा क्या है?
अ, मुझे मंच संचालन करना बहुत अच्छा लगता है अ, क्योंकि मंच संचालन करना एक एक फ्रेमिंग की तरह है।
<laughs>
जैसे एक तस्वीर को आपको अ, फ्रेम देना है और वो कैसा फ्रेम करना है, वो आपके ऊपर निर्भर करता है।
जी। हम्म।
तो मुझे लगता है कि जो एक संचालक है वो चाहे तो प्रोग्राम को आसमान पे पहुँचा दे और चाहे वो है जो है वो फर्श पे अ, गिरा दे, क्योंकि सब कुछ आपके हाथ में होता है। तो मुझे लगता है जब ये ऊपर वाले ने ये चीज़ हमें बख्शी है कि हम कुछ कर सकते हैं, तो क्यों ना हम ऐसा करें कि किसी भी कार्यक्रम में चार चाँद लगाने में कुछ सहयोग प्रदान करें। तो मुझे स मंच संचालन बहुत अच्छा लगता है और साहित्य में मुझे ग़ज़लें और गीत गाना बहुत पसंद है।
जी। अ, मैम गीत गाना आपको पसंद है और बहुत सारे गाने हम आपने सुने भी हैं, तो मुझे लग रहा है अ, कुछ गुनगुनाना तो बनता है इस मौके पर।
जी, मैं एक घनाक्षरी अ, छंद जो है वो अ, सबसे छोटा होता है, वो मैं रख रही हूँ आपके सामने।
जी।
कि घनन घनन घन जब छाए बदरा, घनन घनन घन जब छाए बदरा, सनन सनन सनकत आवे पुरवा, मगन मगन मन डोले मोरा मनवा, झनन झनन झम झूमे मोरा तनवा, छनन छनन छन बाजत पायलिया, छनन छनन छन बाजत पायलिया, पनन पनन पन पानी भई अखियां, कनन कनन कण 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 से जिया, भनन भनन भाई पिया तोरी बतिया, भनन भनन भाई पिया तोरी बतिया। ये घनाक्षरी है।
क्या बात है! तो मुझे पता है कि आपको ये फेवरेट भी है, आप काफी बार इसे गुनगुना पसंद करते हैं।
जी।
अ, चलिए बात काफी कुछ हो रही है मैम, अ, एक और सवाल जरूर पूछना चाहूंगी कि आपने काफी कुछ कर लिया है, पिछले पच्चीस सालों से आप साहित्य के क्षेत्र में भी जुड़े हैं, गजलें लिखते हैं, कविताएं लिखते हैं, कथाएं लिखते हैं, कहानियां लिखते हैं, अ, मंच संचालन आप बहुत बेहद उम्दा करते हैं, और अब क्या करना है? मतलब हर एक व्यक्ति की एक तो इच्छा ऐसी होती है कि मुझे इस जगह पर पहुंचना है, तो आगे और आपकी जो उपलब्धियां हैं उसमें पुष्प गुच्छ के रूप में और क्या एड ऑन करना है आपको?
अ, मैम साहित्य के क्षेत्र में तो कहते हैं ना इसकी कोई अ, कोई ऐसा स्तर नहीं है कि हम सोचे कि हमने ये कर लिया तो बस। ये गुणवत्ता वाला कार्य है। हमेशा जब हम कुछ लिखते हैं तो अगले दिन जब उसी को लिखे हुए को देखते हैं तो लगता है कि इसे और बेहतर किया जा सकता है।
जी।
तो पहले तो जो चीज़ें हम रच रहे हैं, रचनाकारों का धर्म बनता है कि उसे अ, समाज के परिप्रेक्ष्य में देखें कि वो कितना अ, अच्छा है, कितना उचित है, कितना संदेश दे रहा है समाज को। तो इस तरह की रचनाएँ मैं अब अधिक लिखना चाहती हूँ।
कि लोगों के मन का रंजन तो हो ही, साथ में समाज को एक दिशा भी प्रदान हो। और साथ में अब ये भी है, मैं चाहती हूँ कुछ नए जो अ, पढ़ने-लिखने वाले हैं, उनको जैसे मन संचालन की कुछ तरकीबें हम बताएँ कि किस तरह से करना है, क्या चीज़ लेनी ज़रूरी होती है।
जी। हम्म।
तो ये अ, चाहती मैं नज़र रखती हूँ कि इस तरह के कोई मुझे अ, अपने नए बच्चे मिलें, जो इच्छुक हो करने के लिए, तो मैं बिल्कुल उनको पूरा सहयोग प्रदान करूँगी कि वो किस तरह से अपने क्षेत्र में आगे बढ़ें।
हम्म। हम्म। जी, और हाल ही में अ, राज्यपाल जी ने आपकी अ, बहुत प्रशंसा भी की थी, एक वीडियो भी हमारे पास है, अ, उसके बारे में कुछ बताइए।
अ, वो मेरे लिए एक लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड की तरह था। केरल साहित्य महोत्सव त्रिवेंद्रम में मनाया जा रहा था और मुझे मुख्य कार्यक्रम का संचालन करने का अवसर दिया गया था। और अ, जब अ, राज्यपाल जी प्रोटोकॉल के तहत हमें उस स्टेज से उतर जाना था जब वो बोलेंगे, तो हम सामने सिक्योरिटी में जाके खड़े हो गए और राज्यपाल जी अपना जब भाषण दे रहे थे उस समय उनकी नज़र मेरे पे पड़ी और वो तुरंत आप वीडियो में देखेंगे कि किस तरह से उन्होंने कहा कि हाँ, जो आप हैं, बहुत सुंदर संचालन कर रही हैं, साधुवाद, जब हाथ जोड़े मतलब मुझे तो ऐसा लगा कि ये अ, मेरे कल्पनाओं में भी नहीं था कि वो भी राज्यपाल महोदय भी जो इतने अ, पढ़े-लिखे हैं और इतने ज़्यादा साहित्य के प्रेमी हैं, उन्होंने ऐसी बात कही तो मुझे बहुत अच्छा लगा और हमेशा ये चीज़ मेरे ज़हन में जो है वो अंकित हो गई।
जी। जी, आपको तारीफें तो बहुत मिलती ही रहती है, लेकिन ये तारीफ कुछ ज्यादा खास थी और आशा करती हूँ कि इसी तरीके की तारीफें और अलग-अलग उपलब्धियां आपके नाम होती रहे।
मैं आपको सामने खड़े देख रहा हूँ, आप बहुत सुंदर तरीके से संचालन करती हैं। आपका शुभ नाम क्या है? डॉक्टर? और कहाँ से हैं डॉक्टर साहब? कमाल है, बहुत बहुत साधुवाद आपके लिए, बहुत सुंदर आप संचालन करती हैं।
मैम, एक आखिरी सवाल, आज की युवा पीढ़ी के नाम कोई संदेश?
आज की युवा पीढ़ी को मैं ये संदेश देना चाहती हूँ कि अ, ठीक है, हम लोगों के समय से आज बहुत ज़्यादा तकनीकी रूप से वो बहुत ज़्यादा आगे हैं और हम कई बार अपने समय के हिसाब से उनसे चीज़ों की अपेक्षा करते हैं।
जी।
लेकिन कुछ चीज़ें जैसा मैंने कहा ना, कुछ हमारी पुरानी धरोहर वैसे ही रहनी चाहिए। जैसे आजकल लिखना लोगों ने कम कर दिया है, बच्चों ने कलम पकड़ना बंद सा कर दिया है, लिख भी रहे हैं तो बस टाइप कर रहे हैं।
जी।
तो लेखनी जो है वो माँ सरस्वती की हम वो देते हैं उसे उपमा। आप लेखनी पकड़िए, आप अ, जब कुछ पढ़ते लिखते हैं, अगर जब उसे लिख के करते हैं तो ऐसा लगता है कि वो हमेशा के लिए आपको याद हो गया।
जी।
आप उसमें सुधार कर सकते हैं। ऐसा लगता है लेखनी हमारी जो है वो दिशा निर्देशिका बन जाती है जब हम उसे इस्तेमाल करते रहते हैं। तो एक तो ये है कि वो लिखें और कागज़ पे लिखें, जैसे कार्यक्रम में भी लोग मोबाइल से पढ़ते हैं और लोगों का भी वक़्त बर्बाद होता है, उनका मोबाइल बंद हो जाता है या ऊपर-नीचे रचना चली गई, तो प्रवाह जो है फ्लुएंसी वो खत्म हो जाती है, तो अ, एक आनंद जाता रहता है।
हम्म। हम्म, हम्म, जी। हम्म। बिल्कुल।
तो सब बच्चों से यही कहना है कि मोबाइल बहुत अच्छी चीज़ है, इसमें बहुत सारे जो है गुण हैं, पर हम उसे किस तरह से ले रहे हैं ये बहुत महत्वपूर्ण है। तो उसका इस्तेमाल करें तकनीक का, लेकिन जो चीज़ें प्राचीन समय से चली आ रही हैं और अच्छी हैं, हमारी धरोहर, उनको साथ में रखना ना भूलें, उन्हें साथ लेके आगे बढ़ें। तो तकनीक में जब इसका साथ होगा, तो हमारा जो साहित्य, संस्कृति, हमारी धरोहर है, वो जो विश्व में है अपने चरम सीमा पर पहुँचेगी।
बिल्कुल सही बात है। मुझे लग रहा है माता-पिता को विशेष ध्यान देना होगा कि बच्चे लिखते रहें और बच्चे पढ़ते रहें। भले ही आजकल अब स्मार्ट क्लासेस हो गए हैं, वहाँ किताबें ले जाने की जरूरत नहीं होती है, लेकिन बच्चों के लिए कुछ समय तो ऐसा जरूरी कर दें कि वो कुछ पढ़ें और कुछ लिखें, तभी जाकर हमारे देश की जो संस्कृति है, साहित्य है, उसे हम बरकरार रख सकेंगे। मैम बहुत बहुत शुक्रिया, आप हमारे साथ जुड़े।
धन्यवाद।
और बहुत बहुत शुक्रिया सारे व्यूअर्स का। वैसे आपको हमेशा ही जुड़ते रहना है क्योंकि हम आपके लिए ऐसी ही चीजें लेकर आते हैं जो आपके लिए बहुत ही ज्यादा प्रेरणादायी हो। और डॉक्टर राखी सिंह कटियार जो वडोदरा की जानी मानी कवित्री हैं, वो भी उन्हीं में से एक है। VNMTV को आप दिन भर देखते रहें। यूट्यूब चैनल है हमारा, सब्सक्राइब कर लीजिए अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो, और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि वीएनएम का हर अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सके। साथ ही Facebook पर देख रहे हैं, शेयर कर लीजिए। आप हमें ओटीटी प्लेटफॉर्म्स पर देख रहे हैं, daily hunt, Vodafone T V, Jio TV और Jio TV fibre four nine eight number के चैनल पर VNMTV को चौबीस घंटे लगातार देखा जा सकता है। देखते रहिए वीएनएम, जुड़े रहिए वीएनएम के साथ। नमस्कार।